अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार चटपटे और चटखारेदार chapli kabab। बस आप मेरी रेसिपी को फॉलो कीजिएगा स्टेप बाय स्टेप, फिर आप देखेंगे इतने परफेक्ट आपके कबाब बनेंगे कि बस खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें वन एंड हाफ़ टेबल स्पून डालेंगे साबुत धनिया और एक टेबल स्पून डालेंगे सफ़ेद ज़ीरा, नॉर्मल जो ज़ीरा रेगुलर यूज़ करते हैं, और एक टीस्पून डालेंगे अनारदाना। थोड़ी क्वांटिटी में, लेकिन अनारदाना इसमें जाता ही है, लेकिन बाय the way आपके पास नहीं है तो बाद में नींबू का रस यूज़ कर लीजिएगा। और इन तीनों ही चीज़ों को हमें दरदरा पीस लेना है। तो इस तरह से मैंने इसका एक दरदरा पाउडर बना लिया है, साइड में रख देंगे। अब हमें 200 ग्राम टमाटर चाहिए, लेकिन उस 200 ग्राम में से सिर्फ एक टमाटर आपको लेना है और 5 से 6 हरी मिर्च लेनी है। इनको डालना है एक मिक्सी के जार में और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेना है। और बाकी के जो टमाटर हैं उनको हम फ़ाइन चॉप करके यूज़ करेंगे। तो तकरीबन एक टमाटर और हरी मिर्च को मैंने पीस लिया है। इधर मैंने जो बाकी के टमाटर थे ये दो मीडियम साइज़ के बचे थे, इसको मैंने एकदम फ़ाइन इस तरह से चॉप कर लिया। जितना फ़ाइन आप चॉप कर सकते हैं उतना फ़ाइन चॉप कर लीजिएगा। और इसी के साथ मैंने 200 ग्राम यानी कि दो लार्ज प्याज ली थी, जिनको मैंने चॉपर के अंदर एकदम फ़ाइन चॉप कर लिया। और फिर इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी था उसको निचोड़ लिया। इसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो फिर आप कद्दूकस से ग्रेट करके भी प्याज का पानी निकाल सकते हैं। इधर मैंने आधा किलोग्राम कीमा लिया हुआ है। मैंने यहाँ पर बकरे का कीमा लिया है, लेकिन आप अपनी पसंद का कोई भी कीमा यूज़ कर सकते हैं। कीमे को या तो तीन बार आप बूचर से बोलकर मशीन से निकलवा लीजिएगा, या फिर मिक्सी या फिर फूड प्रोसेसर में एकदम फ़ाइन पीस लीजिएगा। ये एकदम फ़ाइन होना चाहिए, इतना फ़ाइन कि बस आप इसमें इसको हाथ में रब करें तो एकदम स्मूथ सा इसका मिक्सचर आपको दिखना चाहिए। और आपको साफ़ सुथरा सा कीमा लेना है, चर्बी वगैरह डलवाने की इसमें ज़रूरत नहीं है अलग से। अब इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। एक टीस्पून नमक डाला है मैंने, वन एंड हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च और एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। और इनको हमें हाथों से बहुत अच्छे से मिलाना है। सात से आठ मिनट के लिए इन तीनों चीज़ों को खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्सिंग के लिए हम हाथों का इस्तेमाल करेंगे, जिससे कि इसके अंदर एक लेस पैदा होती है, यानी कि कबाबों के अंदर एक लेस पैदा होगी, जिससे कि ये फ्राई करते टाइम टूटते नहीं हैं। तो आप हाथों से इसको कम से कम सात आठ मिनट के लिए मिक्स कीजिएगा। नमक के कांटेक्ट में आकर इसमें एक लेस सी आती है, जिससे कि कीमे के अंदर एक चिपचिपापन आता है। सात से आठ मिनट अच्छी तरह मिलाने के बाद अब हमने जो धनिया, ज़ीरा और अनारदाने का मिक्सचर बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। और आधा टीस्पून हम डालेंगे इसमें अजवाइन और एक टीस्पून डालेंगे काला ज़ीरा यानी कि शाही ज़ीरा। एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस एक टीस्पून। अब ये जो टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था वो भी हम इसमें डाल देंगे। टमाटर और हरी मिर्च को पीसते टाइम पानी बिल्कुल मत डालेगा, सिर्फ टमाटर के पानी में ही इसको पीसना है। अब ये आधा कप यानी कि तकरीबन 50 ग्राम डाला है मैंने मक्की का आटा। मक्की का आटा ही इसमें जाता है, तो कोशिश कीजिएगा कि मक्की का आटा ही आप यूज़ करें।
और अगर बाय द वे मक्की का आटा नहीं है आपके पास तो फिर आप गेहूँ का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों की हाथों से मिक्सिंग करनी है। ये प्रोसेस भी आपको आठ से दस मिनट के लिए करना है। जितना अच्छा आप इसको हाथों से मिक्स करेंगे उतने ही अच्छे आपके chapli kabab बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर जो मिक्सिंग का प्रोसेस है ना, शुरू से लेकर लास्ट तक तकरीबन चौदह से पंद्रह मिनट के लिए आपको हाथों से इसकी मिक्सिंग करनी है, तभी असल टेस्ट आएगा आपके कबाबों में। जब बहुत अच्छे से सब कुछ मिक्स हो जाए, हमें इसमें डाल देनी है प्याज जिसका हमने पानी निकाल दिया था, और साथ में फ़ाइन चॉप किए हुए टमाटर डाल देंगे और एक बाइंडिंग के लिए डाल देंगे अंडा, लेकिन ये ऑप्शनल है, इसके बगैर भी इसमें अच्छी बाइंडिंग आ जाती है। तो अगर आप अंडा नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप खाते हैं तो ज़रूर डाल लीजिएगा। अब खूब अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है। इतने अच्छे से मिक्स करेंगे कि ये जो प्याज और टमाटर अलग से दिख रहे हैं ना, ये आपको दिखना बंद हो जाएँ। एकदम इसका एक डो टाइप का बना लेंगे। तो chapli kabab का जो एक ख़ास सीक्रेट है ना, वो यही है कि हाथों से सब मसालों की मिक्सिंग हो, वो भी वन बाय वन करके एक साथ सारे मसाले नहीं डालने हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया उस तरह से डालिएगा और इसको मिक्स करते जाइएगा। अब बना लेंगे इसके कबाब। तो एक चपाती जितना पेड़ा लेंगे इसका और एक प्लेट के ऊपर तेल लगाकर हाथों से इस तरह से बढ़ा देंगे, क्योंकि हाथों में अगर आप हथेली पर बढ़ाएंगे ना तो इतने बड़े कबाब नहीं बना पाएंगे। और प्लेट में आप इसको इस तरह से फैलाइए कि अच्छे खासे पतले हो जाएं। इतना पतला कर लीजिएगा कि आप इनको हैंडल कर पाएँ, इतने भी पतले नहीं हो कि ये जब आप तेल में डालें तो फटने लगें। बस मैक्सिमम आप इसको जितना पतला करके हैंडल कर सकते हैं उतना पतला करके तेल के अंदर डाल लीजिएगा। एकदम मीडियम हॉट तेल में इसको डालना है आपको। और उसके बाद गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर दीजिएगा, क्योंकि हमें कबाबों को अंदर तक भी पकाना है। तकरीबन आठ से नौ मिनट पकाएंगे, क्योंकि हम इनको डीप फ्राई कर रहे हैं। आप इनको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन शैलो frying में जो इसकी टाइमिंग है वो दस से बारह मिनट हो सकती है, क्योंकि डीप frying में हर तरफ तेल बराबर से आ जाता है तो ये जल्दी पक जाते हैं। जब ये थोड़ा सा अपना शेप ले ले तब इनकी साइड्स को बदल लीजिएगा और लो और मीडियम फ्लेम पर तकरीबन आठ से नौ मिनट इनकी साइड्स को बदलते हुए पका लीजिएगा, या फिर जब तक पका लीजिएगा जब तक इनमें एक बाहर अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है। थोड़ा सा लो हीट पर पकाना इसलिए ज़रूरी है ताकि ये अच्छे से अंदर तक कुक हो जाएं। इन कबाबों को बनाकर आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो फ्रीज़ करने के लिए किसी भी ट्रे में आप इनको थोड़ा सा दूर दूर करके फ्रीज़ कर लीजिएगा और जब ये फ्रीज़ हो जाएं तो किसी भी ज़िप लॉक बैग में या फिर कंटेनर में आप इनको स्टोर कर सकते हैं। और इस तरह से यहाँ पर हमारे बहुत ही ज़बरदस्त chapli kabab बनकर तैयार हैं। मैंने इनमें टमाटर का स्लाइस नहीं लगाया, लेकिन आप चाहें तो टमाटर का स्लाइस भी इनमें लगा सकते हैं। और बहुत ही आला किस्म के हमारे chapli kabab बनकर तैयार हुए हैं। बहुत टेस्टी बने हैं ये। इनका जायका एकदम ओरिजिनल जो chapli kabab होते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही आएगा जब आप इसको इस मेथड से बनाएंगे और इन टिप्स को फॉलो करके बनाएंगे।
आई होप आपको chapli kabab की ये आसान और बहुत मज़ेदार रेसिपी पसंद आई होगी। ट्राई करके मुझको अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, आपके chapli kabab कैसे बनकर तैयार हुए। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये जो साथ में मैंने chutney बनाई है, सिंपल हरे धनिया हरी मिर्च की chutney है, जिसके Ingredients मैं लिख दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैंने इसमें दही नहीं डाला है, लेकिन आप दही डालेंगे तो टेस्ट और अच्छा आएगा। ये मैंने सिंपल पुलाव के लिए chutney बनाई थी, वही मैंने यहाँ पर इस टाइम यूज़ की है। खैर मैं इसके Ingredients लिख दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।